सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं पुनर्वादी तेल के बारे में। दोस्तों, ये भी बैद्यनाथ कंपनी का आता है और इस तेल को जो है आप घर पर भी बना सकते हैं, लेकिन आपको बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी क्योंकि ये बहुत ही आसानी से बाज़ार में उपलब्ध है। आज हम आपको बताने वाले हैं इनके गुणों के बारे में और इसमें कौन-कौन सी औषधियाँ इस्तेमाल की गई हैं, क्या इसका रेट है, ये सभी बातें आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसमें कौन-कौन सी औषधियाँ इस्तेमाल की गई हैं। दोस्तों, इसमें जैसा कि इसका नाम भी पुनर्वादी तेल है, तो इसमें सबसे पहले इसमें पुनर्वाही इस्तेमाल किया गया है। पुनर्वा पाँच सेर लिया गया है और इसमें पच्चीस सेर नौ छटाक ये हमने इसमें जल में उसको पकाना होता है और पकाकर इसको जब ये चौथाई जल शेष रह जाता है तब इसको उतार लिया जाता है और इसके पश्चात इसको तिल के तेल में इस, इसको पकाना होता है। तेल में पकाकर इसमें फिर काली मिर्च, पीपल, हरड़, बहड़ा आंवला, काकड़ा सिंगी, धनिया, कायफल, कचूर, दारू हल्दी, प्रियंगु के फूल और इसमें पद्मा काष्ठ, ये एक लकड़ी होती है, और रेणुका कूट, पुनर्वा मूल, अजवाइन, काला जीरा, बड़ी इलायची, दालचीनी, तज, लोद्रा और इसमें तेजपात, नागकेसर, बच, पीपला मूल, चव्य, चित्रक मूल, सौंफ, नेत्रबाला, खस, मजीठ और इसमें रासना और जवासा इस्तेमाल किया गया है। इन सभी औषधियों का जो है कलक बनाकर इसको तेल पाक विधि से इसको तैयार किया जाता है और इसको जो है जब तेल ये बनकर सिद्ध हो जाता है तब इसको किसी सुरक्षित बर्तन में इसको रख लिया जाता है। ये इसके बनाने की इसमें विधि है और ये औषधि द्रव्य हैं। चलिए हम जान लेते हैं इसके गुणों के बारे में। तो इसके गुणों की बात करें तो ये दैव्य गुण है और परिभाषा के इसके हिसाब से इसको हम दिव्य गुण रोगों के हिसाब से इसको रखते हैं। इसके गुणों की बात करें तो इसके मालिश करने से शोध, जितने भी प्रकार की शोध होती है जिसे सूजन भी हम कहते हैं, वो इससे ठीक होता है। इसके अलावा ये पांडु रोगों में भी काम करता है और इससे रक्तपित्त दोषों को भी ठीक किया जाता है और ये महाशोथ, भगंदर, पीलिया रोग में बहुत अच्छा काम करता है। इसका इस्तेमाल लगाने के लिए किया जाता है।
इसको जीर्ण ज्वर में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और भी इसके कई उपयोग है। इस तेल को जो है वैद्यकीय निरीक्षण में ही प्रयोग किया जाना चाहिए। इसको औषधि को प्रयोग करने से पहले, किसी भी औषधि को प्रयोग करने से पहले आपको वैद्य के सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि हर औषधि किसी भी व्यक्ति पर अलग-अलग प्रभाव डाल सकती है। वैसे तो जो लगाने वाली औषधि हैं वो इतना दुष्प्रभाव नहीं डालती। इसको खाने के लिए प्रयोग नहीं किया जाता, केवल लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है, ये भी आप समझ लीजिए, क्योंकि कभी-कभी कुछ तेल ऐसे भी होते हैं जो खाए भी जाते हैं और लगाए भी जाते हैं। तो इस तरीके से आप इसको केवल लगाना है, इसको खाना नहीं है। और इस तेल का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। वैसे भी आप जो भी ते, तेल औषधि लगाते हैं उसका आपको थोड़े तेल जैसे लगाते हैं उससे आपको पता चल जाता है कि ये हमारी त्वचा पर आ, कैसा प्रभाव डालती है। क्योंकि कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि अलग-अलग त्वचा होती है तो उस पर जो है अलग-अलग कुछ चीज़ें सूट आती हैं, कुछ चीज़ें नहीं सूट आती। इस बात का आप ख्याल रखिए। इसकी एम आर पी एक सौ सात रुपये है और ये समय के अनुसार घटती बढ़ती रहती है। और ये पचास एम एल का पैकिंग है, बैद्यनाथ कंपनी का। आप इसको किसी भी पंसारी की शॉप से ले सकते हैं या आयुर्वेदिक स्टोर से ले सकते हैं। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप हमसे संपर्क करके भी मंगा सकते हैं। आपको अगर इसके बारे में कोई और जानकारी चाहिए या किसी अन्य औषधि के बारे में जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपने इससे संबंधित किसी भी तेल को प्रयोग किया है इस रोग से संबंधित तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें और इस जानकारी को शेयर भी करें ताकि और भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या अगर आपको किसी भी औषधि की या जड़ी बूटी की आवश्यकता है और आपको नहीं मिल रही है तो आप हमसे संपर्क करके मंगा भी सकते हैं। आपको यह जानकारी कैसी लगी ये भी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और इस चैनल पर अगर आप नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम भविष्य में भी ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आते रहते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए और हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।